नमस्कार मैं हूँ सच्चेदानद वसिष्ट सज्जनों हमने रत्नों के बारे में पहले भी वीडियो डाली हुई है लेकिन पहले जो वीडियो हमने दी उनके अंदर हमने बताया था कि किस रासी वाले को कौन सा रत्न पहनना चाहिए और उससे क्या लाब हो गए लेकिन आज हम दे रहे हैं कि किस रासी वाले को कौन सा रत्न नहीं पहनना चाहिए और वो हम बताने जा रहे हैं कन्या रासी वालों के लिए अब कन्या रासी और कन्या लगन जन्म लगन और जन्म की रासी कन्या हो अब वो कन्या रासी आपके जनम के नक्षत्र के आदार पर होनी चाहिए तब ही जाकर कि ये नियम आपके साथ में लागू होंगे अब कई बार हमें कमेंट बॉक्ष के अंदर लोग लिख देते हैं आप तो जो कहें केवल पुरुस प्रधान फलादेश देते हैं आप इस्त्रियों के लिए कुछ नहीं बताते हैं जो रासी वो तो इस्त्रियों की भी है और पुर्सों की भी है वही फल इस्त्रियों के लिए है और वही फल पुर्सों के लिए है तो आईए कन्या रासी वालों के लिए जो हैं जानकारी लेते हैं कन्याराशी वालों को तीन रत्न पहनने चाहिए हैं और वो तीन रत्न कौन-कौन से खें उन तीन रत्नों की जानकारी आप लीजिए सबसे पहले आप पन्ना पहन सकते हैं हीरा पहन सकते हैं और नीलम पहन सकते हैं इसके अलावा और बाकी रत्न आप नहीं पहन सकते हैं वो कौन-कौन से रत्न है आईए मैं अब आपको बताता हूँ सबसे पहला है मूंगा और मूंगे का मालिक होता है मंगल मंगल आपके तृतियेस है और अस्टमेस है तो तीन, छे और ग्यारा इस्थान के जो मालिक होते हैं स्वामी होते हैं वो पाप फल देने वाले होते हैं अस्टमेस भी पापी होता है तो इस स्थिति के अंदर अगर मूंगा आपने पहना तो भाईयों से मित्रों से शत्रुता आपके पराक्रम में रास, कमी यहीं प्रभाव की कमी आजाएगी आयू में कमी आजाएगी तो इन्स कारण से आपको मूंगा नहीं पहनना चाहिए आपको पुखराज भी नहीं पहनना चाहिए कारण एक तो बुद्ध का आपकी जन्म की रासी कन्या है, कन्या का मालिक बुद्ध होता है और बुद्ध और ब्रेहस्पती में आपसी शत्रुता होती है इस कारण से भी आप पुखराज नहीं पहनेंगे दूसरे नमबर पर केंद्रा दिपत्य दोसस्तू बलवान गुरु सुक्रयों हो आपके केंद्र के मालिक चतुर्त स्थान और सब्तम स्थान के मालिक आपके ब्रेहस्पती बन जाते हैं शुब ग्रेह होते हुए भी पाप फल देने वाले हो जाते हैं तो ऐसे सिति के अंदर आपको पुखराज नहीं पहनना चाहिए अगर पुखराज पहनेंगे तो माता के साथ संबंद बिगार देगा पत्नी के साथ संबंद बिगड जाएंगे भूमी वहन वहन संबंदी जो हैं आपके विवात पैदा हो जाएंगे और आप अपयस को प्राप्त करेंगे ख्याती आपकी समाप्त हो जाएगी बदनामियां बढ़ जाएंगी इसलिए आप जो हैं पुखराज ना पहने अब नमबर आता के मोती का मोती जो हैं चंद्रमा का रत्न होता के और चंद्रमा आपके ग्यारवे इस्थान के मालिक है तो यह मैं पहले ही बता चुका हूँ तीसरा चटा और ग्यारवे इस्थान पापी होता के तो ग्यारवे इस्थान के मालिक को कभी भी बल नहीं देना चाहिए अते आप मोती नहीं पहनेंगे अन्यता जहां जहां भी चंद्रमा जो है बैठेगा उस जगे पर उस इस्थान के जो भी परिनाम होते हैं उनमें असुबता ला देगा और एक बात अब और है मानिक आपको नहीं पहनना चाहिए क्योंकि सूर्य आपका द्वादा सेस है और मानिक क्या आपने पहना अगर वो द्वतिय स्थान के अंदर बैठा के तो कुटुम्ब से अलग कर देगा त्रतिय स्थान में सूर्य बैठा के भाईयों से अलग कर देगा चतुर्थ स्थान में बैठा के बैठा के पतनी से अलग कर देगार अर्ज में बैठा है या जो है राजनीती में अगर आपखे है तो आपकी जो किए राजनीती भी साथ तो हो जाएगी, पिता से जो कहें, दूरी बन जाएगी, या विबाद हो जाएगी, या पिता के सुक में कमी आ जाएगी, तो ऐसी स्थिती में आपको मानिक के भी नहीं पहनना चाहिए, तो अब आपके लिए कौन सा रत्न, पन्ना आपके लिए स्रेश्टिक है, हीरा आपके नहीं पहनना खरे कहां से परचेश करें आपके आसपास कही न कहीं जोहरी की दुखाने जरूर होगी है आप उससे परचेश की जिए रत्न भी मिलते हैं उपरत्न भी मिलते हैं सहायक रत्न भी मिलते हैं और उनका मारका भी मिलता है लेकिन आप लेब टेस्टेड सर्टिफाइड रत्न आप खरी दियेगा उसमें कहीं कोई धोका नहीं है कीमत रतनों की quality के इसाब से होता है और अगर आपको कहीं पर कोई चीज नहीं जमती के आप इन नम्बरों पर संपर्क करके हमारे संस्थान से संपर्क करके भी आप रतन ले सकते हैं गारंटी के साथ और certified रतन आपको प्राप्त होंगे नमस्कार हमारे यहां वैदिक ब्रह्मनों के द्वारा सभी प्रकार के पूझा पाट, कर्मकांड, संगीत में विभा, ग्रीक लेश, काल सर्प दोश, व्यापार में रुकावट वह नव ग्रहों की पूझा आदिक कराई जाती है हमारे संपर्क सूत्र हैं हमारी वेब साइट है